हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि phone par baat karte samay koi dusra call aata hai तो कैसे देखोगे। जैसे कि मान लो दोस्तों, आप अपने फ़ोन से किसी नंबर पे दूसरी जगह बात कर रहे हो, उस दौरान दोस्तों आपके पास कोई कॉल आता है ना तो आपको तो पता ही नहीं चलता है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दो फ़ोन लिया हूँ इसीलिए कि मैं आपको लाइव प्रूफ करके दिखा सकूँ। जैसे कि मान लो आप अपने फ़ोन से अपने किसी फ्रेंड के साथ बात कर रहे हो, काफ़ी दोस्तों देर से बात कर रहे हो, घंटों हो गए, अब आपके फैमिली परिवार से रिलेटिव से किसी का कॉल आ रहा है जो कि इमरजेंसी है, आपको पता ही नहीं चलता है, आपको वो कॉल दिखती नहीं है। आपके पास जब वो सामने वाला पर्सन कॉल करता है ना तो बिजी बताता है या फिर लगता ही नहीं है। इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करोगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाली है, एंड तक इस वीडियो को देखना। देखने के बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है। यदि आपको फ़ायदा मिलता है तो इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना है। चलिए दोस्तों यहाँ पे फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे जैसे जैसे प्रॉब्लम आपके साथ होता है ना, सेम ऐसे ही मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि मान लो यहाँ पे मैं 198 पे कॉल लगा दिया, मान लो कहीं पे आप भी इसी तरह से किसी न किसी नंबर पे बात कर रहे होगे। अब दोस्तों यहाँ पे ये देख सकते हो कि कॉल पे यहाँ पे देख सकते हो कि चालू हो चुका है। अब मैं दोस्तों यहाँ पे इस फ़ोन से है ना, इस फ़ोन पे कॉल लगा देता हूँ। तो चलिए मैं फटाफट से यहाँ पे इस फ़ोन से इस फ़ोन पे कॉल लगा दिया हूँ। अब यहाँ पे ये जो फ़ोन है ना, क्या बता रहा है मैं आपको सुनाने वाला हूँ।
डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें।
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कि यहाँ पे बिजी बता रहा था, ये बोल रहा था कि बाद में प्रयास करें, दोबारा कॉल करें। तो ऐसे ही दोस्तों सेम आपके फैमिली रिलेटिव के साथ ऐसी ही प्रॉब्लम होती होगी। कई बार तो दोस्तों मुसीबत में बंदा कॉल करता है और वो परेशान हो जाता है, आपको कॉल करते करते वो दोस्तों आपके पास कॉल आती ही नहीं है, फिर बाद में भी पता नहीं चलता है कि हाँ जी इस बंदे का कॉल आया है। यही सब प्रॉब्लम दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको ठीक करके दिखाने वाला हूँ, लाइव प्रूफ यहाँ पे दिखाऊंगा। सबसे पहले तो दोस्तों आपको करना क्या है कि जैसे कि मान लो इस फ़ोन को मैंने बैक कर दिया, बैक करने के बाद आपको यहाँ पे ये जो आपका डायलर है ना, यहाँ पे ऐप इन्फो के अंदर जाने हैं। ऐप इन्फो के अंदर जाओगे और यहाँ पे आपको ये जो स्टोरेज यूसेज है ना, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लियर कैसे कर देना है। क्लियर डाटा मत करना, क्लियर कैसे कर देना, मैंने ऑलरेडी किया है। अब यहाँ पे ये करने के बाद दूसरा जो सेटिंग है ना दोस्तों, आपको यहाँ पे डायलर ओपन करना है। जिस डायलर से आप कॉल करते हो वही डायलर आपको यूज करना है। और आपको यहाँ पे या तो आपको नीचे सेटिंग दिखेगा या तो ऊपर सेटिंग दिखेगा, आपको टू या थ्री डॉट दिखेगा, बस यहीं पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग का बटन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक कर देना। अब आपको यहाँ पे नीचे, यहाँ पे दोस्तों अलग-अलग कंपनी के फ़ोन में थोड़े बहुत नाम चेंज हो सकते हैं, बट दोस्तों सारा काम एक ही होता है उनका। जैसे कि मान लो किसी फ़ोन में कैरियर कॉल सेटिंग, किसी में एडिशनल सेटिंग, किसी में एडवांस सेटिंग, ऐसे ऐसे अलग-अलग थोड़ा डिफरेंट नाम से हो सकता है। बस आपको यहीं पे क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करोगे ना तो आपको यहाँ पे चार पांच सेटिंग दिए होते हैं। अब इन्हीं में से दोस्तों एक को आइडेंटिफाई करके आपको ढूंढने होते हैं। जैसे कि मेरे फ़ोन के अंदर एडिशनल सेटिंग है, मैं यहीं पे क्लिक कर दूंगा जी। और अब क्लिक करने के बाद ना आपको यहाँ पे ऐसा नहीं क्लिक करके बैक हो जाओगे, आपको यहाँ पे जो है ना प्रोसेस थोड़ा रीडिंग होता है इस सेटिंग को ये टाइम लेता है थोड़ा सा ओपन होने में। अब यहाँ पे जैसे कि मान लो आपके फ़ोन के अंदर दो सिम है तो दोनों सिम के अंदर ये प्रोसेस करना है। ऐसा नहीं कि एक सिम के अंदर कर दिए तो दूसरी सिम के अंदर करोगे तो ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मान लो यहाँ पे मैंने अपने फ़ोन के अंदर सिर्फ एक ही सिम डाला है, इसीलिए ये जो सेटिंग है ना दोस्तों, यहाँ पे सिम वन सिम टू नहीं दिखाया, नहीं तो आपको यहाँ पे सिम वन सिम टू का ऑप्शन भी आएगा। तो आप अपने हिसाब से जिस सिम पे प्रॉब्लम आ रही है आपको दोनों पे ही इस सेटिंग को जो है ना चालू कर लेनी है। अब यहाँ पे देख सकते हो फिर से मैंने इसे ऑन किया। अब यहाँ पे जो कॉल वेटिंग है ना, आपको यहीं पे इस सेटिंग को इस तरह से ऑन कर लेनी है। ये अपडेट हो जाएगा सक्सेसफुली, तब आपको जाके वापस बैक करना है। और यहाँ पे वीडियो छोड़ के भग मत जाना, मैं लाइव कॉल करके दिखाऊंगा। जब तक दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सोल्व ना हो जाए तब तक आपको यहाँ पे इस वीडियो को छोड़ के नहीं जाना है। अब ये यहाँ से मैं इस सेटिंग को बैक कर दिया हूँ। अब मैं अपने इस फ़ोन से फिर से वही सेम दोस्तों 198 इस तरह से मैंने कॉल आपके सामने लगा दिया जी। अब इतना होने के बाद देख सकते हो आपके सामने यहाँ पे कॉल यहाँ पे हो रही है। मान लो कहीं से कॉल आ भी सकती है, जा भी सकती है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको दोस्तों यहाँ पे फिर से जब आपके घर फैमिली वाले कॉल करेंगे ना, बात करोगे, यहाँ पे अब देखना कॉल आ जाएगी तुरंत एक मिनट के अंदर, यानी कि दोस्तों कुछ ही सेकंड लगेंगे। देख सकते हो कि आपके सामने यहाँ पे कॉल आ चुकी है। अब यहाँ पे ये देखिए,
आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है वो अन्य कॉल पर व्यस्त है, कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय पश्चात।
अब आप देख सकते हो कि पहले बिजी बता रहा था, अब ये बोल रहा है कि आप किसी दूसरी कॉल पर बात कर रहे हैं, कृपया प्रतीक्षा करिए। तो मैं इस कॉल को कट कर देता हूं, बट आपके सामने यहाँ पे कॉल आ जाएगी, आपको पता चल जाएगा हाँ जी मेरे पास कहीं दूसरे नंबर से कॉल आया आ रहा है, जो कि हो सकता है आपके फैमिली परिवार रिलेटिव किसी का भी हो सकता है, इमरजेंसी सिचुएशन में हो सकता है। तो दोस्तों आप उससे बात कर सकते हो। और दोस्तों यदि ये सेटिंग बंद रहेगा ना तो फिर पता ही नहीं दोस्तों आपके घर फैमिली वाले कोई प्रॉब्लम में होंगे ना तो दोस्तों आपको कितना बुरा भला कहेंगे आप सोच सकते हो। तो दोस्तों I hope कि वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा, आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो गई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना।